हेलो दोस्तों, I hope you all are well. आप अपना और अपने परिवार का अच्छे से ध्यान रख रहे होंगे, सभी गाइडलाइन का पालन कर रहे होंगे। तो दोस्तों, एक कोविड नाइन्टीन की सिचुएशन में आप अपने आसपास अवेयरनेस फैलाइए, उन लोगों को बताइए जिनको इसके बारे में पता नहीं है कि पैनिक करने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप प्रिकॉशंस लीजिए, hand washing, social distancing, sanitiser और इन सब चीज़, मास्क पहनना, ये सब चीज़ों के बारे में आप बताइए। हम इस सोसाइटी के एक जिम्मेदार नागरिक हैं, तो हमारा फ़र्ज़ बनता है कि इस महामारी के दौर में हम अपनी कंट्री के साथ खड़े हों, अपनी लोकेलिटी का ध्यान रखें और घर पे रहिए, सुरक्षित रहिए। तो दोस्तों, आज है 29 MAY 2020। तो शुरू करते हैं हम अपनी DAILY CURRENT AFFAIRS की सीरीज़। तो आज का वीडियो स्टार्ट करने से आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं एक मोटिवेशनल कोट के साथ। तो follow your passion and success will follow you. तो दोस्तों, सौ फीसदी सही बात है कि यदि आप अपने पैशन को फॉलो करते हैं तो सक्सेस ऑटोमेटिकली आपको फॉलो करते हुए आती है। तो दोस्तों, आप देखिए कि आप किस फील्ड के लिए पैशनेट हैं, उस फील्ड में आप अपना हंड्रेड परसेंट दे सक देंगे। अगर आप किसी भी चीज़ में अपना हंड्रेड परसेंट देते हैं तो डेफिनेटली there से ही सही, लेकिन आपको सक्सेस एक दिन ज़रूर मिलेगी। तो इसी मोटिवेशनल कोट के साथ शुरू करते हैं आज के important current affairs and news. तो प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना के जो कि फिशरी सेक्टर के लिए लॉन्च की गई थी, तो निम्न में से कौन इसका पार्ट है? तो ये पांच ऑप्शन दिए गए, इनमें से कौन सा पा, कौन पार्ट है पीएमएमएसवाई का? तो इसका पार्ट है ऑप्शन नंबर टू स्वात सागर। तो स्वात सागर पार्ट है पीएम पीएमएमएसवाई। तो हम और गवर्नमेंट के गवर्नमेंट ने इसमें एक और चीज़ लॉन्च की है जिसको आप याद रखिएगा कि जो फिश फार्मर को मोटिवेट करने के लिए, उनकी ऑर्गेनाइजेशन को स्ट्रॉन्ग करने के लिए और गोल्स को अचीव करने के लिए, जो पीएमएमएसवाई के गोल हैं उनको अचीव करने के लिए गवर्नमेंट ने लॉन्च किया सागर मित्रा। तो दोनों याद रखिएगा, स्वात सागर और सागर मित्रा। तो कौन सी ऑर्गेनाइजेशन है जिसने पावर मिनिस्ट्री के साथ एक एग्रीमेंट किया है Narmada basin project company limited के साथ, जो कि एक हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स बना हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स बनाएगी जिसकी लागत रहेगी ट्वेंटी टू हंड्रेड करोड़। तो ये पावर कंपनी है पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन पीएफसी, और ये मध्य प्रदेश की गवर्नमेंट जो पावर प्रोजेक्ट्स बनाएगी इसके जो क्षमता रहेगी वो रहेगी टू ट्वेंटी फाइव मेगावाट, और इसमें different different hydro electric power project होंगे होंगे जो कि different different multi multipurpose के लिए यूज़ होंगे।
तो कौन सी स्टेट ने एक webinar, web based seminar organise किया? इसमें साइंस और department of science and technology और T R T R I F E D ने मिलके इस वेबिनार को ऑर्गेनाइज किया। तो यह और ये वेबिनार था वन धन योजना learning for post COVID nineteen. तो कोविड नाइन्टीन के बाद हम किस तरीके से वन धन योजना पे काम कर सकते हैं, इससे रिलेटेड वेबिनार किस स्टेट ने ऑर्गेनाइज किया इन दोनों ऑर्गेनाइजेशन के साथ एसोसिएट करके। तो ये वेबिनार लॉन्च किया, ऑर्गेनाइज किया राजस्थान की सरकार ने। और जो ये वन धन स्कीम है ये बेसिकली हमारी ट्राइबल, जो हमारी जनजाति हैं, जो शेड्यूल्ड ट्राइब टाइप कम्युनिटी है जो कि वनों में रहती है, उनको एम्पावरिंग, उनको उनके सशक्तिकरण के लिए इस योजना को प्रधानमंत्री के द्वारा लॉन्च किया गया है। और जो हमारे department of science and technology के मिनिस्टर हैं वो हैं डॉक्टर हर्षवर्धन। और डॉक्टर हर्षवर्धन को हाल ही में डब्ल्यू एच ओ के एग्जीक्यूटिव बोर्ड का डायरेक्टर भी नियुक्ति किया गया है। और जो T R I F E D, इसका फुल फॉर्म है the tribe cooperative marketing development federation of India. तो ये पॉइंट्स आप इससे रिलेटेड याद रख सकते हैं। तो तमिलनाडु की सरकार ने कितने एमओयू साइन किए हैं जिनकी लागत होगी, जिनकी जिनकी वर्थ होगी 15,128 करोड़ रुपीस। तो ये एमओयू डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज़ की कंपनीज के साथ तमिलनाडु की गवर्नमेंट ने साइन किए हैं, जो कि कोविड नाइन्टीन से जो रिसेशन, जो अनएम्प्लॉयमेंट की कंडीशन पैदा हुई है, तो इसमें एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड कराएगा लगभग forty seven hundred one hundred fifty लोगों को। तो इसमें टोटल एमओयू जो साइन किए गए हैं तमिलनाडु गवर्नमेंट के द्वारा वो हैं सेवनटीन, सत्रह एमओयू साइन किए गए हैं। तो किस राज्य के मैंगो डिपार्टमेंट, तो आम विभाग ने फ्लिपकार्ट के साथ एक एमओयू साइन किया है, ताकि जिसमें फ्लिपकार्ट उसके मैंगो उस राज्य के मैंगो फार्मर्स को सपोर्ट प्रोवाइड कराएगा ताकि वो अपने जो आम है उनको जो ऑनलाइन है उसे सेल भी कर सकें। अभी का अभी हाल ही में कल की न्यूज़ भी आप देख रहे थे, सॉरी पहले इसका आंसर देखते हैं कि फ्लिपकार्ट के साथ किसने एमओयू साइन किया, कौन से स्टेट के मैंगो डिपार्टमेंट। तो ये है कर्नाटका। और अभी लास्ट कल की ही न्यूज़ थी कि जो जालधु आम है, जो बिहार का आम है, जिसको जियो टैग भी मिला है, उसके साथ बिहार, बिहार ने इंडियन पोस्ट के साथ शाही लीची और जलादू आम का जो है उसकी ऑनलाइन डिलीवरी भी स्टार्ट की है। तो मैंगो डिपार्टमेंट फ्लिपकार्ट के साथ किया है कर्नाटका ने, और शाही लीची और जलादू आम ये बिहार गवर्नमेंट ने किया है टाई अप इंडियन पोस्ट के साथ।
तो भारत जो फ़िश एक्सपोर्टिंग नेशन है, जो जो मछली के निर्यातक देश हैं, उसमें भारत का स्थान कौन सा है? तो इसमें भारत का विश्व में स्थान है चौथा। और आप एक बात याद रखिए कि जो एक्वाकल्चर, जो हमारे वहाँ फिशरी, फ़िश प्रोडक्शन होता है, वो दुनिया में दूसरे नंबर पे है हम, जो फ़िश प्रोडक्शन, लेकिन हम एक्सपोर्ट करने में चौथे नंबर पे हैं, क्योंकि कंट्री हमारी बहुत बड़ी है तो कंजम्पशन भी उस हिसाब से होता है। तो हम चौथे नंबर पे हैं एक्सपोर्ट करने में और एक्वाकल्चर हमारे वहाँ होता है सेकंड नंबर पे। तो मोहित बघेल जिन, जिनका हाल ही में कैंसर से निधन हो गया, ये किस प्रोफेशन से रिलेटेड थे? तो ये दोस्तों ये एक्टिंग से रिलेटेड थे। आपने रेडी फिल्म में इनको देखा होगा, अमर चौधरी का किरदार इन्होंने निभाया था। आप पिक्चर देख के आप इनको रिमाइंड रिमाइंड कर सकते हैं। तो इनका नाम है मोहित बघेल, जो कि एक्टिंग के फील्ड से बिलोंग करते थे। तो मारुति सुजुकी इंडिया लिमिटेड ने एक जॉइंट हैंड या जॉइंट पार्टनरशिप की है किस फाइनेंशियल कंपनी के साथ, और इन्होंने एक स्कीम लॉन्च की है बाय नाउ पे लेटर। तो अभी खरीदिए, बाद में भुगतान कीजिए। और ये कोविड नाइन्टीन में जो परचेजिंग पावर लोगों की कम हुई है, ताकि लोग इजीली मारुति सुजुकी के व्हीकल या उनके प्रोडक्ट खरीद सकें, उसके लिए इस स्कीम को लॉन्च किया गया है। तो ये स्कीम लॉन्च की है मारुति सुजुकी ने Cholamandalam investment and finance company limited के साथ मिलकर। तो बाय नाउ पे लेटर ये स्कीम को लॉन्च किया है। तो टेनिस के महान खिलाड़ी एस्ले कूपर, जिनका तिरासी वर्ष की उम्र में निधन हो गया, तो ये किस देश से संबंधित थे? तो ये बिलोंग करते थे ऑस्ट्रेलिया से। और ऑस्ट्रेलिया जिसकी राजधानी है कैनबरा और मुद्रा है ऑस्ट्रेलियन डॉलर। तो वर्ल्ड टर्टल डे जो कि बार बार एग्जाम में पूछा जाता है, तो वर्ल्ड टर्टल डे जो कि हर साल मनाया जाता है ट्वेंटी थर्ड मई को। तो याद रख सकते हैं आप कि जो इंपॉर्टेंट डेज एग्जाम में लगातार आते हैं, तो ट्वेंटी थर्ड मई को मनाया गया वर्ल्ड टर्टल डे। तो नेशनल कंपनी लॉ ट्रिब्यूनल ने किस किस राज्य को अप्रूवल दे दिया है कि वो 50 परसेंट स्टेक रख सकता है infrastructure leasing and financial services के। तो ये नेशनल कंपनी लॉ ट्राइब्यूनल ने अप्रूवल दिया है ये गुजरात को। तो गुजरात अब स्टेक ले लेगा 50 percent I L and F S के। तो कौन सी एफ एम सॉरी कौन सी एफ एम सी जी कंपनी ने सनराइज फूड्स के 100 परसेंट शेयर को एक्वायर कर लिया है या फिर उनके 100 परसेंट शेयर को ये खरीद लेंगे? तो ये एग्रीमेंट हुआ है आईटीसी और सनराइज फूड्स के बीच में। तो सनराइज फूड्स को एक्वायर कर लिया गया है आईटीसी लिमिटेड ने।
तो कौन सी कंपनी है जिसने कोलैबोरेट किया है Indian Institute of Integrated Medicine in Medicine Jammu के साथ, जो कि डेवलप करेंगे RT LAMP based test COVID 19। तो ये एक टेस्ट किट बनाएंगे आरटी लैम्प बेस्ड। तो ट्रिपल I am Jammu के साथ कोलैबोरेट किया है कौन सी कंपनी ने? तो ये है रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड। तो आरटी लैम्प ये टेक्नोलॉजी का पहले यूज़ किया, जो लैम्प टेक्नोलॉजी है इसका यूज़ पहले किया जाता था ट्यूमर डिटेक्शन और जो हमारा एम्ब्रियो सेक्स आइडेंटिफिकेशन, जो सेक्स की जानकारी है, जो पेट, जो गर्भ में हम सेक्स की जानकारी ले सकते हैं, उसके लिए लैम्प टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जा सकता था। अब इसमें इसको इसके थ्रू हम जो आरएनए का डिटेक्शन करेंगे और हम ये भी जान सकते हैं कि इन्फेक्शन डिजीज़ की कॉज क्या है, बैक्टीरिया है कि वायरस है। तो कोविड नाइन्टीन की टेस्ट किट बनाने की कोशिश की जा रही है। और आरटी लैम्प इसका फुल फॉर्म है reverse transcription loop mediated isothermal amplification. हाल ही में बच्चों के लिए एक ऑनलाइन बुक लॉन्च की गई जिसका टाइटल था, टाइटल है द इका बुक। द इका बुक तो इसको किसने रिलीज किया? द इका बुक को रिलीज किया है हैरी पॉटर के हैरी पॉटर सीरीज को लिखने वाली महान लेखिका जे की जे के रोलिंग ने। तो आप देख सकते हैं जे के रोलिंग की पिक्चर भी लगाई हमने। तो द इका बुक। <clears throat> तो पद्मश्री अवार्ड के विजेता मुत, मुताबा हुसैन, सॉरी मुज्तबा हुसैन, जिनका हाल ही में निधन हो गया, तो ये किस भाषा के लेखक थे? तो ये किस भाषा में लिखा करते थे? तो ये थे उर्दू भाषा के लेखक और इन्हें मार्क ट्वेन ऑफ उर्दू के नाम से भी जाना जाता था। तो मार्क ट्वेन ऑफ उर्दू के नाम से जाना जाता था मुज, आ, मुज्तबा हुसैन को। आर सनमुगम, आर सनमुगम जिनका हाल ही में निधन हो गया, तो ये किस खेल से जुड़े हुए थे? तो ये थे प्रसिद्ध फुटबॉलर आर सनमुगम। तो लगातार पेपर में क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि ये इंसान, एक व्यक्ति का नाम दिया जाता है और किस खेल से एसोसिएटेड था या किस क्षेत्र से एसोसिएटेड थे, तो याद रखिएगा। और स्टैनली हो जो कि एशिया के रिचेस्ट पर्सन में से एक थे, अमीर आदमियों में से एक थे, इनका हाल ही में निधन हो गया। इनको प्रॉपरली किस नाम से जाना जाता था? तो इनको बोला जाता था casino king pin. Casino king pin, तो कसिनो से जुड़े हुए थे ये स्टैनली हो। और twenty nine, twenty eight मई को एक इंपॉर्टेंट डे मनाया गया, international day of action of women's health. तो वुमेन्स की हेल्थ से रिलेटेड एक्शन लेने का इंटरनेशनल डे मनाया गया 28 मई को। तो दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि हमारे द्वारा डाले गए सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको टाइम टाइम पे मिल सके। और दोस्तों फर्स्ट जून से हम टिग्नोमेट्री की एक सीरीज़ लेके आ रहे हैं, जिसमें हम टिग्नोमेट्री के बेसिक कॉन्सेप्ट से एडवांस तक के आपको बताएंगे और उसमें हम लास्ट पास्ट ईयर्स में आए हुए क्वेश्चन भी डिस्कस करेंगे। और ये सीरीज़ डेडिकेटेड एसएससी के लिए रहेगी, चाहे SSC CGL, CHSL, CPO, railways, जिस भी पेपर में टिग्नोमेट्री आती है, आप अगर प्रिपरेशन कर रहे हैं उस एग्ज़ाम की तो आप हमारे उस सीरीज़ को ज़रूर फॉलो कीजिएगा। और उत्तराखंड की और एक खुशखबरी है कि हम उत्तराखंड की भी एक डेडिकेटेड सीरीज जल्द ही स्टार्ट करने वाले हैं, जो कि आशुतोष सर लेके आ रहे हैं। और जीके की भी एक स्पेशल डेडिकेटेड क्लास होगी जो कि बिमल सर के थ्रू ली जाएगी। तो दोस्तों, इस प्रकार के वीडियोस के लिए आप हमारे साथ जुड़े रहिए, अपना सपोर्ट बनाए रखिए। और इस वीडियो को देखने के लिए आपका एक और बार धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।